नमश्कार दोस्तो आपका मेरी चैनल में स्वागत है आज मैं आपको हर्याली तीज की कथा सुनाने जा रहे ही हूँ अगर आपको ये कथा पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में भगवान शिव और मापार्वती कीजिए अवश्य लिखिए साथी अगर आपने अभी तक मेरी च कहते हैं परन्त ज्यादा तर लोग इसे हर्याली तीज के नाम से जानते हैं यह तेवहार मुखिय रूप से उत्तर भारत में मनाया जाता है इस दिन इस्त्रियां माता पार्वती जी और भगवान सिव जी का पूजन करती हैं इस दिन महलाएं निर्जला ब्रत रखती पूरा करके बोजन ग्रहन करती हैं इसी बज़े से इस प्रत को करवा चौथ से भी कठिन माना जाता है इस दिन जगे जगे जूले पड़ते हैं इस के वहार में इस्त्रिया हरा लहरिया ये चुन्री में गीत काती हैं महंदी लगाती हैं स्रिंगार करती हैं जूला जूलती है और नाचती हैं हर्याली तीज के दिन अनेके स्थानों पर मिले लगते हैं और माता पार्वती की सवारी बड़े धुम धाम से निकाली जाती है हिंदु धर्म सास्त्रों के अनुसार किसी भी ब्रत का पूर्फल, कथा श्रवन या कथा के पात करने के बाद ही मिलता है अगर आप भी हर्याली तीज का ब्रत रख रहे हैं तो इस दिन हर्याली तीज की कथा का पात हवश्य करें अब सुनिए हर्याली तीज की ये कथा एक समय की बात है माता पार्वती अपने पूर्व जन्म के बारे में याद करना चाहती थी लेकिन उन्हें कुछ याद नहीं आ रहा था ऐसे में भगवान सिव देवी पार्वती शी कहते हैं हे पार्वती तुमने मुझे प्राप्त करने के लिए एक सो साथ बार जन्म लिया था लेकिन तुम मुझे पती रूप में न पा सकी लेकिन एक सो आटवी जन्म में तुमने परवत राज हिमाले के घर जन्म लिया और मु और सरदी गर्मी एवं बरसात में हजारों कष्ट शेकर भी अपने ब्रत में लीन रहीं तुम्हारे कष्टों को देखकर तुम्हारे पिताजी बहुत दुखी थे तब नारद मुनी तुम्हारे घर पधारे और कहा कि मुझे भगवान विश्णू ने भीजा है भगवान विश्णू आपके कन्या से अतियंत प्रशन है और वह उनसे बिवा करना चाहते हैं मैं भगवान विश्णू का यही संदेश लेकर आपके पास आया हूँ नारद जी के प्रश्टाव को सुनकर पार्वती जी के पिता खुशी से भगवान विश्णू के साथ बिवा के लिए तैयार हो गए नारद मुनी ने भी भगवान विश्णू को यह सुब संदेश सुना दिया लेकिन जब यह बात पार्वती को पता चली तब वे बहुत दुखी हुई पार्वती ने अपने मन की बात अपनी सखी को सुनाई तब सखी ने माता पार्वती को घने जंगल में छुपा दिया जब पार्वती के गायव होने की खवर हिमालय को पता चली तब उन्होंने पार्वती को खोजने में धर्ती पाताल एक कर दिया लेकिन पार्वती का कहीं पता नहीं चला क्योंकि देवी पार्वती तो जंगल में एक गुफा के अंदर रेट से सिवलिंग बना का सिब जी की पूजा कर रही थी हे पारवती इस प्रकार तुम्हारी पूजा से मैं बहुत प्रशन हुआ और तुम्हारी मनो कामना पूरी की जब हिमाला राज तुमको ढूंटे ढूंगते गुफा में पहुँचे तब तुमने अपने पिता को बताया कि मैंने सिब जी को पती रूप में चैन कर लिया है और उन्होंने मेरी मनो कामना पूरी कर दी है सिब जी ने मेरा बरन कर लिया है मैं आपके साथ केवल एक सर्थ पर ही चलूंगी कि आप मेरा बिवा भगवान सिव से कराने के लिए तैयार हो जाएं तब तुम्हारे पिताजी मान गए और बिधी बिधान सहित हमारा बिवा हो गया हे पारवती तुम्हारे कठोर तप और ब्रत से ही हमारा बिवा हो सका तो हे पार्वती, त्रतिया को तुमने मेरी अराधना करके जो ब्रत किया था, उसी के परिणाम शरूप हम दोनों का बिवास संभव हो सका इसलिए हे पार्वती, इस हर्याली तीजगुर जो भी निष्ठा के साथ करेगा, मैं उसको मनो वांचित फल परदान करूँगा उसे तुम जैसा सुहाग मिलेगा, तब से कुआरी करने आएं, अच्छे बर की कामना हित यह ब्रत रखती हैं, वहीं सुहाग इन महलाएं अपने पती की लंबी उम्र के लिए यह ब्रत रखती हैं भविश पुरान में देवी पार्वती ने खुद बताया है कि हर्याली तीज का ब्रत करने पर महिलाओं को सुहाग और सौभागे की प्राप्ती होती है सावन महिने में तरत्यात इती के दिन कई बरशों की कठिन तपस्या के बाद देवी पार्वती ने भगवानशिव को पती रूप में पाने का बरदान प्राप्त किया था इसलिए इस ब्रत का बड़ा ही महत्तु है जैहो भगवान शिप की, जैहो माता पार्वती की हर्याली तीज की पूजा विथी इस दिन सुहागिन महलाओं को सुभे सुभे इसनान आदिशी निर्वित होकर अपने माईके से आई साड़ियां और स्रिंगार के सामान का उपयोग करना चाहिए इसके बाद सुभ महूरत के अनुसार माता पार्वती और भगवान सिप के साथ गड़ेश भगवान की प्रतिमा इस्थापित करें सबसे पहले गड़ेश पूजा करते हैं इसके बाद माता पार्वती को सोले सिंगार की सामिगरी के साथ साड़ी, अच्छत, दीप, धूप, गंध, आदे अर्पित करते हैं उसके बाद भगवान सिप को भांग, धतूरा, स्वेत, फूल, बेल, पत्र, धूप और गंध, आदे शमर्पित करते हैं हर्याली तीज की कथा सुनते हैं और उसके बाद तीनों लोगों की आर्ति करते हैं अंत में सभी भक्त जनों में प्रशाद और पंचमरत का वितरन करते हैं हर्याली तीज ब्रत निर्जला होता है इसलिए यदि आप हर्याली तीज ब्रत रख रही हैं तो ध्यान रहे कि ब्रत की शुरुआ से लेकर पारण तक जल्वी ग्रह नहीं करना चाहिए हर्याली तीज के ब्रत में हरे रंग का महतु होता है हरा रंग अखंड सौभागे का प्रतीक माना जाता है साथ ही ये रंग सिपजी और माता पारवती को बेहत प्रिय है ऐसे में इस ब्रत में महिलाएं हरे रंग की चूड़ी, बिंदी, हरी साड़ी और अनि सिंगार, सामिग्री में हरे रंग का इस्तमाल ज्यादा करें हर्याली तीज का ब्रत महिलाएं अपने पती के लिए रखती हैं, ऐसे में कोशिस करें कि ब्रत के दिन पती-पत्नी दोनों ही एक दूसरी से बात बिवाद न करें जोतिश के अनुसार, जो ब्रती महिलाएं किसी कारण बस हर्याली तीज पूजा में सामिल नहीं हो सकती हैं, फिर हर्याली तीज ब्रत कथा को जरूर पढ़ें या सुनें हर्याली तीज का महतु सुहागिन महिलाओं के लिए हर्याली तीज ब्रत बहुत ही महतुपून होता है, हर्याली तीज के खास मौके पर महिलाएं जूला जूलती हैं और सावन के गीत गाती हैं पौरानी कथाओं के अनुसार माता पारवती ने भगवान शिव को पाने के लिए कठोर तपस्या की थी उनका कठोर तब देखकर भोले नात प्रशन हो गए थे और हर्याली तीज के दिन माता पारवती को पत्नी के रूप में सुईकार कर लिया था इस ब्रत को करने से सुहागिन महिलाओं को अखंड सौभागेवती होने का आशिरवाद मिलता है जैहो भगवान शिव के जैहो मता पारवती के आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताई साथी मेरे वीडियो को जादे से जादे शेयर करें धन्यवाद